आज की इस video में हम जानेंगे HTML के वर्जन के बारे में। HTML 1.0 यह HTML का पहला वर्जन था, जिसे वर्ष उन्नीस सौ इक्यानबे में टिम बर्नर्स ली के द्वारा लॉन्च किया गया था। HTML 2.0 यह HTML का दूसरा वर्जन था, जिसे वर्ष उन्नीस सौ पंचानबे में लॉन्च किया गया था। यह वेबसाइट को डिज़ाइन करने का एक स्टैंडर्ड वर्जन था। इस वर्जन में नए फीचर्स डाले गए थे, जैसे फाइल को अपलोड करना और फॉर्म को बनाना आदि। HTML 3.2 इस वर्जन को वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में डब्ल्यू थ्री सी के द्वारा विकसित किया गया था। यह HTML का तीसरा वर्जन था। इस वर्जन में टेबल बनाने की सुविधा प्रदान की गई थी। इसके अलावा इस वर्जन में गणितीय कार्य जैसे कि जोड़ना, घटाना, गुणा, भाग भी कर सकते थे। आज के समय में यह वर्जन ज़्यादातर सभी ब्राउज़र को सपोर्ट करता है। HTML 4.01 HTML के इस वर्जन को दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में लॉन्च किया गया था। यह सबसे स्टेबल वर्जन था। इसमें हम अपने वेब पेज में CSS और जावास्क्रिप्ट को भी प्रयोग कर सकते थे। HTML 5 यह HTML का सबसे नया वर्जन है, जिसे जनवरी 2008 में लॉन्च किया गया था। इस वर्जन को डब्ल्यू थ्री सी यानी वर्ल्ड वाइड वेब कंसोर्टियम और वाट डब्ल्यू जी यानी web hypertext application working group के द्वारा किया गया था। इसमें नई फीचर्स को डाला गया था, जैसे कि इसके द्वारा हम अपने वेब पेज में video और ऑडियो को ऐड कर सकते हैं।